Hello and welcome to our series on vocabulary development. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है किसी चीज़ का त्याग या अस्वीकार करने की क्रिया। देखिए, जब आप किसी चीज़ का त्याग करते हैं तो वहाँ पे जो वर्ड आप यूज़ करेंगे वो करेंगे ABNEGATION. क्या करेंगे? ABNEGATION. ओके, अगर आप इस इमेज को देखें तो यहाँ पे आपको एक सन्यासी दिख रहे हैं। सन्यासी लोग किस चीज़ का त्याग करते हैं? वो करते हैं घर और परिवार का त्याग और या फिर भौतिक सुखों का। ओके, तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हैं वो हैं रिनंसिएशन, रिजेक्शन, रिफ्यूजल या फिर अबेंडनमेंट। ओके, अब इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल देखते हैं। तो ABNEGATION of home and family, जिसका मतलब ये हुआ कि घर और परिवार का त्याग। चलिए नेक्स्ट है किसी देश या प्रदेश के मूल आदिवासी प्रजाति का सदस्य। देखिए, जो आदिवासी लोग होते हैं उनके लिए जो वर्ड होता है वो होता है ABORIGINE. क्या होता है? ABORIGINE. ओके, चलिए इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स होते हैं वो होते हैं इंडिजिनस, नेटिव और ओरिजिनल। अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। Many aborigines died when they came into contact with diseases, जिसका मतलब ये हुआ कि बीमारियों के संपर्क, संपर्क में आने से कई आदिवासियों की मौत हो गई। ओके, चलिए नेक्स्ट है निष्फल या अधूरा। देखिए, जब आपको किसी चीज़ में पूर्णता सफलता नहीं मिलती है या कोई काम आपका अधूरा रह जाता है, वहाँ पे जो आप वर्ड यूज़ करोगे वो होता है ABORTIVE. क्या होता है? ABORTIVE. अगर आप इस इमेज को देखें तो आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि चोर ने भागने की कोशिश की होगी लेकिन सफल नहीं रहा होगा, या आप बोल सकते हो कि निष्फल रहा उसमें। ठीक है, तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे फेल्ड या फिर अनसक्सेसफुल। अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है he made two abortive attempts to escape from prison. Hindi में जिसका मतलब ये हुआ कि उसने जेल से भागने के दो असफल प्रयास किए। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारा भोग, विलास आदि से दूर रहने का आचरण, या जिसे हम परहेज भी बोलते हैं। ठीक है, इसके लिए इंग्लिश में वर्ड होता है ABSTINENCE. क्या होता है? ABSTINENCE. ओके, अब इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे सेल्फ डिनायल, रिफ्रेन या डिजिस्ट। राइट, अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। The doctor prescribed total ABSTINENCE, जिसका हिंदी में मतलब ये हुआ कि डॉक्टर ने पूर्ण संयम निर्धारित किया। ओके, तो खुद को किसी चीज़ से जब हम दूर रखते हैं तो परहेज करते हैं तो उसके लिए ABSTINENCE यूज करते हैं। राइट, जिसे समझना कठिन हो, गूढ़, दुर्बोध या जटिल। ठीक है, ऐसा कार्य जो आपको बहुत ही जटिल लगे उसके लिए इंग्लिश में क्या वर्ड होता है? ABSTRUSE. क्या होता है? ABSTRUSE. ओके, अब इसके, इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हैं वो हैं पजलिंग, डिफिकल्ट, परप्लेक्सिंग या इसोटेरिक।
चलिए इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल देखते हैं। Einstein's theory of relativity is very ABTRUSE, जिसका मतलब ये हुआ कि आइंस्टीन का सापेक्षता का सिद्धांत बहुत ही जटिल है। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारा किसी चीज़ में केवल बहुत मामूली रूप से लिप्त होना, विशेष रूप से भोजन और पेय। देखिए जब आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहते हैं, उसका कम आप बोल सकते हो कि यूज़ करते हैं, तो तब आप यूज़ करोगे ABSTEMIOUS। मतलब कहने का मतलब वही है कि आप उसको खुद से दूर, आप उस चीज़ को खुद से दूर रख रहे हो, ठीक है। जैसे कुछ लोग अपने आप को, आ, अल्कोहल और जंक फूड से दूर रखते हैं, तो आप वहाँ पे ABSTEMIOUS वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे टेम्परेट या मॉडरेट। ओके, अब इसके रिलेटेड एक एग्जांपल भी देख लेते हैं। He was hard working man with ABSTEMIOUS habits, जिसका मतलब ये हुआ कि वह संयम, संयमी आदतों वाला एक परिश्रमी व्यक्ति था, ठीक है, या आप बोल सकते हो कि उसके अंदर संयम था। ओके राइट, जो बिल्कुल भी तर्कसंगत ना हो, हास्यास्पद या बेतुका। देखिए जब आपको कोई चीज़ इलॉजिकल लगती है, जिसमें कोई लॉजिक नहीं रहता है, तो ऐसी चीज़ के लिए आप जो वर्ड यूज़ करोगे वो होता है ABSURD। ओके, क्या होता है? ABSURD, राइट। चलिए अगर आप इस इमेज को देखें तो आप देख रहे हैं कि जिराफ पेड़ पे चढ़ा हुआ है, तो ये बहुत, मतलब आप बोल सकते हो कि बेतुकी सी चीज़ लग रही है। आपने कभी देखा है जिराफ को इस तरीके से पेड़ पे चढ़े हुए, राइट? तो वो बस आप इमेज को एक एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, ठीक है, ना सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इससे रिलेटेड जो सिनोनिम्स हैं वो हो जाएंगे रिडिकुलस, इडियोटिक, स्टूपिड या सिली। अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। It would be ABSURD to spend all your money on one book. बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल ही बेतुकी की बात होगी कि आप अपना सारा पैसा एक ही बुक पे खर्च करते हैं। ओके, आ, तो गाइस आज के वीडियो में बस इतने ही वोकेबलरी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।